नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Meen Rashi वालों का आज का दिन यानी कि 4 February 2021 का दिन कैसा बीतेगा। आने वाले समय में आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, अगर आप ये सारी बातें जानना चाहते हैं तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें।
मित्रों, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके घर परिवार के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था, तो आने वाले समय में उस परेशानी को, उस समस्या को आपको ख़त्म करना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा। वैसे आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक एवं बेहतर होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक नौकरी करते हों, जॉब करते हों, तो आने वाले समय में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, आपको जो भी टास्क दिया जाए, तो उस काम को मेहनत, ईमानदारी एवं एकाग्रता के साथ आपको पूरा करना होगा।
क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है नौ यानी कि नाइन। आपके लिए भाग्यशाली रंग है क्रीम एवं सफेद। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको काले धतूरे का बीज शिवलिंग पर चढ़ाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो यही था आपके आने वाले समय का Rashifal. तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें। धन्यवाद।